मैं नीता मैता आज आपके साथ शेर करूंगी पनीर तिक का पनीर तिक का तो बहुत थरीके से बनता है चाहे वो रेड कलर का हो जो यह लो कलर का जो अछारी फ्लेवर में उवन गृण बनता है हर्याली पनीर तिक का और आप सब को पता है मलाई टिकका तो बहुत पॉपिलर है तो रेश्मी मलाई ऐसे भी बनते हैं तो चलिए आज मैं बनाती हूँ अचारी पनीर टिकका पर इस टिकके को सीखने के बाद आप कोई भी टिकका बना सकेंगे अचारी पनीर टिकका बनाने के लिए 200 ग्राम पनीर आधा कप दही मलमल के कपड़े में आदे घंटे के लिए टांग ले एक छोटा चमच अध्रक लसुन का पेस्ट एक बड़ा चमच कॉन फलार अचारी मसाला बनाने के लिए एक छोटा चमच सौफ आधा छोटा चमच जीर आधा छोटा चमच लाल मिर्च पाउडर एक बड़ा चमच नीता महता तंदूरी टिकका मसाला नमक स्वाद अनुसार तो सबसे पहले हमें अचारी फ्लेवर्स की नॉलिज होनी चाहिए तो उसके लिए मैं थोड़ा सा जो स्पाइसे हैं उन्हें रोस्ट करूंगी जो अचा रायीया शर्षो उससे भी कम तो वन फॉफ ती स्पून रायीया सर्षो कलौजी रायी सर्षो के बराबर वन फॉफ पी स्पून इन सब को मैं थोड़ा सा ड्राय रोस्ट करूंगी और फिर मैं इसे दर-दरा कूट लूँगी कभी-कभी अगर आपको जल्दी है, तो आप इन सब चीजों की जगा क्या इस्तमाल करेंगे, आम की अचार का मसाला भी आप ले सकते हैं, इसकी जगा, पर आज कल जरा लोगों ने अचार खाना for health reasons कम कर दिया है, जैसे मैं अपने घर में जरा अचार कम रखती हूँ, So I prefer doing this, कि मैं ये अचार के जो spices हैं उन्हें रोस्ट करके अपने टिक्के में डाल दूँ, बस जादा नहीं रोस्ट करना, आपने देखना है, जो सौफ है, वो काली ना हो, और सिरफ थोड़ी fragrance, अरोमा आने लगें इन चीजों का, 2-3 मिनित मेरे अंदाजे से इसको लगेंगे, Basically, सौफ का ज्यादा रोमा आता है, अच्छे से एक बार मिला लेते हैं से, ताकि अच्छी इवन भी ब्राउन हो जाए, चलिए, अब ये अच्छी तरह तिड़क भी रहा है, जिसको हम क्राक्लिंग कहते हैं, इसका मतलग ये अल्मोस्ट डन है, अब ग्यास बंद कर देती हूं, नहीं तो ये जल जाएगा, और ऐसे ही बंद ग्यास में ही आधा मिनित के करीब से स्टर कर लेती है, ठाकि अगर उन्निस बीस की कसर रह गई है तो वो पूरी हो जाएगी, अब इसे हमें कूपना है, तो चाहे बेलन से ले लीजिए या आप इसमें ले लीजिए, थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो इसे हम कूप लेंगे, उतनी देर में थोड़ा सा और काम है अचारी फ्लेवर में के लिए, सबसे पहले आप तेल गरम करिए थोड़ा सा, जिस्ट अबाउट टेबल स्पून, ज्यादा ने करने की जरूरत, पैन तो हमारा गरम ही है, में आप डालेंगे, एक प्यास छोटा बारिक कटा हुआ, पुड़ा सा गरम हो जाए, तो हम स्नैक्स की तरह खाते हैं, तो इसलिए थोड़ी सी हरी मिर्ची इसके अंदर अच्छी लगती है, तो थोड़ी सी हरी मिर्ची में अबाउट एक टी स्पून, चॉप्ट हरी मिर्ची, और अगर मन करें तो इसके बीज निकाल के आप इसे काट लिए, प्यास के साथ ही भून लोगी, तो उसकी हीट भी कम हो जाएगी, पर फ्लेवरिंग रहेगी, प्यास को थोड़ा गोल्डन करना है, अब जब तक ये प्यास गोल्डन होते हैं, हमने ये जो भून के रखेते मसाले, अब थोड़े ठंडे भी हो गए, एकदम गरम गरम आपसे कुटेंगे नह क्योंकि ठंडे होके वो क्रिस्प होते हैं, उसके बाद ही वो कुटते हैं, ये मैं कूट लेती हूँ, ज्यास में रंग बदल दिया है, थोड़ा सा और गोल्डन कर लेते हैं इसे, बहुत लाइट मत रखियेगा, बस इसके अंदर अब हम डालेंगे, जो हमारे कुटे जो ये अचारी फ्लेवरिंग थी सारी, आज धीमी कर दीजिए, जबी भी आप मसाले डालें, याद रखें आज धीमी करेंगे, तो मसाले जल जाते हैं और उसकी फ्लेवरिंग खतम हो जाती है, इसके अंदर अब हम डालेंगे थोड़ी सी हल्डी, अचारी है तो हमें अगर आपने आम की अचार का मसाला डाला है तो हल्डी, लाल मिर्च, सब चीज उसी के अंदर होती है, आधा चमच लाल मिर्च, इसे मिला लीजी अच्छे से, और अब आप गैस बन कर दीजिए, चलिए, अब ये भी तयार है, मसाला, अचारी मसाला हमारा प्याज, बिल्कुल प्याज और मसालों के साथ तयार है, अब नेक्स्ट, पनीर काटने की बारी आगई, इस मसाले को हम थोड़ा सा पनीर के अंदर भी भरेंगे, तो पनीर का जो मोटाई है, जो थिकने से, वो अ यदा ही ना बढ़े, इसके मैं 200 ग्राम के अबाउट 6 पीसेज निकाल लेती हूँ, ये अबाउट 3-4 इंच के करीब पनीर है, इसको आप बीच में से कट करेंगे, पनीर के पीसेज अब हमने कर लिए है, और इसे अब आप स्लिट कर दीजिए, और इसे अब आप स्लिट कर इसको काट लीजिए, ये जो हमने मसाला बनाया था प्याज का और अचारी स्पाइसिस को भरने से पहले ज़रा टेस्ट कर लीजिए, नमक तो डालना भूली गया इसके अंदर हम, तो चलिए थोड़ा सा नमक मिला देते हैं, और अब ये खटा नहीं लग रहा, तिखा लग मैंने खटा इसलिए नहीं डाला कि अगर आप आम का अचार्द का मसाला एक्चली डालेंगे, तो फिर आपको खटाई डालने की जरूरत में है, अगर आप ऐसे बना रहे हैं, तो इसके अंदर थोड़ा सा नीता महता चाट मसाला मिला सकते हैं, या आप अमचूर मिला सकते हैं, या थोड़ा सा निम्बू का रस भी मिला सकते हैं, क्योंकि थोड़ी सी खटास होनी जरूरी है मसाले में, तो मैंने मिला दिया इसके अंदर पीता महता चाट मसाला, अब इसको एक बार फिर से खाके देख लेते हैं, इसका टेस्ट कैसा आया है, अब बढ़िया लग नमक भी ठीक है, खटास भी आ गई है, और अचारी फ्लेवरिंग्स तो हैं ही सौफ अगयरा की, अब इसके अंदर हम भर लेंगे ये, छुरी से भर लीजिए इसे, पनीर नॉमली न थोका लगने लगता है, तो अगर ये फिलिंग होती है, तो उससे पनीर थोका ने लगता एक बात का ध्यान रखें, कि आप इसके अंदर प्याज भर रहे हैं, तो अगर आपके प्याज मोटे कटे होंगे, तो ये ठीक से भर रहेगा ने, आपका मतलब उठा-उठा रह जाएगा, तो प्याज को बहुत बारी काटिए इसके लिए, इसे अच्छे से दबा देजिए, कोई भी चीज भरनी हो, कभी भी किसी ने, भरने से पहले उससे जरूर टेस्ट करिये, तो इसी बहुत बार होता है, हम कुछ डालना भूल जाते हैं, पर एक बार अगर अगर अंदर डालने हैं, उसके अंदर फिलिंग, तो फिर हम कुछ ने कर सकते, तो इस अलवेज बेटर टू टेस्ट, और दबाईए उसको अच्छी तरह से जॉइन कर लीजिए, ऐसे आप सारे भर लीजिए, आप सोच रहे होंगे कि मसाला इतना जादा है और पनीर तो थोड़ा साही है, पर ये मसाला जो है हम मारिनेड में भी मिनाएंगे अभी आप देखेंगे, चलिए, जितना मसाला इसके अंदर आता है, पहले इसके अंदर भर दीजिए, और फिर आप दही ले लीजिए, और दही भी आपको कैसी चाहिए, टंगी हुई दही चाहिए, तो ये देखिए मलमल के कपड़े में मैंने बांद के रखी थी, गंटे के लिए, मिनिममम हाफ एनाद, थोड़ा सा जादा भी रखेंगे तो अच्छा ही है, और दही को अब आप ठेट लिजिए, अब इसमें हम डालेंगे, सॉल्ट थोड़ा सा, बाइंडिंग के लिए इसके अंदर हम डालेंगे कॉन फ्लार, अद्रक लसन तो बहुत जरूरी है के एक टी स्पून, अद्रक लसन, अब इसमें हम डालेंगे, मीता मेहता तंदूरी टिक का मसाला, अबर आपने प्लीन टिक का बनाना होता, तो यही मारिनेट काफी होता, सिरफ आप इसमें और इसमें और इसमें मिला देते हैं, थोड़ा सा, और थोड़ा सा तेल इसमें मिलाते हैं, अबाउन टेबल स्पून, तो यह बेसिक मारिनेट में आप यह जो में मने भनाया था प्यास और अचारी मसाला इसमें मिला देजए, अब यह मिला है, यह टंदा होना चाहिए, यह हुआज़ रही दो होना है, इसका आगया हल्गी करके यह आपका मारिनेट भी तयार है और अब इसको भी आप एक बार टेस्ट कर लीजिए बिल्कुल ठीक है स्पैसी खाते हैं फुड़ा सा मसाला और मेला लीजिए मुझे तो बिल्कुल ठीक लग रहा है अब यह जो पनीड के पीसेज हैं जो आपके स्टार्ट है उसे इस मेरीनेट में डालिए अच्छी तरह से इसके अंदर भुमाईए ताकि यह जो मैरीनेट है आपका अच्छी तरह से गोट हो जाए और इसे फिर आप ग्रिल रैक पे रखके और इसे अबाउट 15-20 मिनिट ग्रिल कर दीजिए इसी तरह से आप रैक पे सारे टिक्के अरेंज कर दें और रैक को टिक्के रखने से पहले थोड़ा ओइल से ब्रश कर दें चलिए अब यह आवन में रखने के लिए तयार है इसे हम ग्रिल करेंगे फॉर अबाउट 15 मिनिट्स वो लवली बहुत बढ़िया शकल आई है नाइस और ट्रिस्प चलिए अब हम प्रिजेंट करते हैं अटिक्को को खाने के साथ साथ देखने में भी सुन्दर लगने चाहिए तो अच्छा सा प्लाटर ले लिए कोई जैसे यह मैंने लिया हुआ है एक साइड मैंने मिन्ट की पत्ती रखी हुई है और इन्हें उठाकर फिर आप अपने प्लाटर पे अरेंज कर दीए टिक्के मुझे थोड़े से उठाने में गरम लग रहे थे तो चलिए हम टॉंग ले लेते हैं और टॉंग से उठाते हैं तो उठाने में भी असानी रहेगी और आपके हाथ भी नहीं जलेंगे कभी-कभी यह स्टाफिंग वाले होते हैं तो फुल जाते हैं तो ज़रा ध्यान से अचारी पनीटिक का चट्मी के साथ खाईए या आप कई बार लोग चट्नी में थोड़ी सी मियोनीज या क्रीम मिलाके या दही मिलाके ऐसी चट्मी के साथ भी खाते हैं और अगर आपका मन करें तो उपर से थोड़ा सा मीता महता चाट मसाला भी डाल दीजिए अचारी पनीटिक के बिलकुल तयार है गर्मा गर्म इंजोई करिए प्रवाद के बिलकुल अगर प्रवाद के बिलकुल अगर आपका अगर दोगा है